आज की रेसिपी वीडियो में है कटहल की सब्जी, जो कि बेसन डालकर मैंने एक नई तरीके से कटहल की सब्जी बनाकर दिखाई है। और आप भी इस तरीके से कटहल की सब्जी है एक बार ज़रूर से बनाएं। बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इस तरीके से 500 ग्राम यानी आधा किलो कटहल लिया है। अब ये बहुत ही आसानी से कटा हुआ बाज़ार से मिल जाता है, मार्केट से, सब्जी मंडी में। और आप चाहे तो बिना कटा हुआ भी ले सकते हैं। और उसको फिर छोलने में है जो थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए मैंने ये छिला हुआ कटहल है जो ये मंगवाया है और इसको काट लिया मैंने हाथों पर तेल लगाकर, ताकि ये हाथों पर चिपके ना। और अब इसको अच्छे से धो लेंगे। काटने के बाद इसको धो लेना है अच्छी तरीके से। और अब देखिए यहाँ पर मैंने प्याज लिए हैं, छः से सात प्याज लिए हैं। प्याज की क्वांटिटी थोड़ी मैंने ज़्यादा रखी है, आप चाहे तो चार से तीन या चार भी ले सकते हैं, पर मैंने छः से सात लिए हैं। प्याज का फ्लेवर है जो बहुत ही अच्छा आता है कटहल की सब्ज़ी में। तो प्याज है जो मैं इस तरीके से लंबे लंबे करके काट रही हूँ। तो प्याज को इस तरीके से काट लेंगे। और कटहल की सब्ज़ी है जो मैं आपको बनाना बताऊंगी, आप एक बार इस तरीके से ज़रूर से बनाइए। और यहाँ पर देखिए दो चम्मच है जो बेसन लिया है मैंने, तो ये दो चम्मच है बेसन, ये देखिए इस तरीके से भर के दो चम्मच लिया है। तो इस बेसन का कहाँ पर यूज करना है मैं आपको बताऊंगी आगे। और अब यहाँ पर देखिए टमाटर और लहसुन और दो हरी मिर्ची लिए हैं। इसकी क्या करेंगे, प्यूरी बना लेंगे। आठ से दस लहसुन की कली हैं, दो बड़े साइज़ के टमाटर हैं और दो ही मिर्ची हैं। तो टमाटर और लहसुन की प्यूरी बनाएंगे और प्याज को हम ऐसे ही डाल लेंगे। और कटहल को भी मैंने अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लिया है। आप चलते हैं सीधे गैस की तरफ। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें डाला है सरसों का तेल। तो इस सब्जी में तेल है थोड़ा ज़्यादा लगता है, करेले हुए और ये कटहल, इनमें थोड़ा तेल है जो ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पर मैंने तेल डाल लिया है और तेल गर्म होने पर डाल दिया है कटहल। और पानी है जो अच्छे से मैंने निकाल लिया है कटहल से, पानी नहीं होना चाहिए, अच्छी तरीके से पानी हटा दिया मैंने और तेल में इसे फ्राई कर लेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। हल्दी डालने के बाद करेंगे इसे अच्छे से मिक्स। हाफ टी स्पून के करीब है ये हल्दी। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद पाँच मिनट के लिए इसे फ्राई होने देंगे फुल फ्लेम पे, पाँच से छः मिनट के लिए। इसके ऊपर हल्का सा गोल्ड गोल्डन सी परत आ जाएगी कटहल पर। पाँच से छः मिनट के बाद इसे फुल फ्लेम पे ऐसे ही पकने देंगे। और ये देखिए पाँच मिनट बाद है जो कटहल बिल्कुल पका नहीं है, ये हल्का सा पका है और इस पर एक हल्की सी परत आ गई है, ये देखिए। और अब इसको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर इस तरीके से तेल को नीचे छोड़ते हुए। और आप वीडियो को एंड तक देखना बिना स्किप किए। और सेम उसी कढ़ाई में ले लेंगे थोड़ा सा और तेल, थोड़ा सा तेल और डाला है मैंने। मैंने आपको पहले भी बताया है इस सब्जी में तेल है थोड़ा ज़्यादा लगता है। इसमें डाला है मैंने हाफ टी स्पून जीरा। जीरा तड़कने के बाद डाल दिया है प्याज। प्याज को पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। तो प्याज की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है तो इसे भूनने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसके इसको भूनने देते हैं। और इसमें डालिए मैंने दो पिंच हींग। हींग है जो इसमें ज़रूर से डालें क्योंकि कटहल की सब्जी में हींग का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें तो हींग डाल दी है मैंने। और अब इसको भूनने देते हैं। और प्याज है जो अच्छे से भुन गए हैं। अब डालेंगे इसके अंदर टमाटर की प्यूरी, लहसुन और टमाटर। तो ये टमाटर की प्यूरी डालने के बाद है जो फिर से पाँच से सात मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे से भुनेंगे इसको। तो कटहल की सब्जी में मसाला के ऊपर ही है, आपका मसाला अच्छे से बनकर तैयार है तो कटहल की सब्जी है जो बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से बनेगी। और अब इसमें डाली है मैंने कश्मीरी मेथी। तो ये कश्मीरी मेथी से भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, आप ज़रूर से डालें हो तो। तो ये देखिए अभी थोड़ा सा ये लग रहा है, लेकिन इसको भूनने देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए, अच्छे से भून लेंगे इसको। और इसमें डाल देंगे कुछ और मसाले। इसमें हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, फिर से हल्दी डाली है मैंने थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि पहले भी हल्दी डाल ली है मैंने। इसमें डाला मैंने एक चम्मच नमक, या आप स्वाद के हिसाब से।
डाल लीजिए। और फिर डाली है मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसको करेंगे अच्छे से मिक्स। और इस टाइम है जो बेसन डाल लेना है, मसाले डालने के बाद बेसन को डाल लेंगे। और बेसन डालने के बाद क्या करना है, गैस का फ्लेम है जो बिल्कुल मीडियम कर लेना है और दो से तीन मिनट तक बेसन को मसाले के साथ अच्छे से भूनेंगे। तो बेसन को अच्छे से भून लेंगे, इसका कच्चापन है जो निकाल देंगे इसको भून कर दो से तीन मिनट के लिए। तो गैस का फ्लेम है जो मीडियम करना है। तो बेसन भूनने के बाद है जो कटहल डाल देंगे इसके अंदर। और पानी कितना डालना है ये भी बताऊंगी मैं आपको, क्योंकि हम कटहल की सूखी सब्जी बना रहे हैं। तो ये देखिए बेसन को भूनने देते हैं। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आपको याद दिला दूं, आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें आपको वीडियो कैसा लग रहा है, और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो बेसन भूनने के बाद है जो कटहल डाल देंगे। थोड़ा सा तो ये पका हुआ है पहले से, अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको पकने में। तो पहले इसे अच्छे से करेंगे मिक्स, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाला चारों तरफ। तो मसाला है जो मैंने अच्छे से तो इस सब्जी में मैंने आधा गिलास पानी ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको ढक कर रख देते हैं। पाँच मिनट फुल फ्लेम पे पकने देंगे और पाँच मिनट है जो कम फ्लेम पे। और ये देखिए पाँच मिनट बाद है जो मैंने अच्छे से इसको फिर से चला दिया है और गैस का फ्लेम है जो मीडियम कर दिया है और फिर से लो फ्लेम पे पाँच मिनट हो गए हैं करीब पकते हुए। तो ये लोहे की कढ़ाई में, सिल्वर की कढ़ाई में सूखी सब्जी बनाते हैं तो नीचे लग जाती है ये थोड़ी बहुत, लेकिन हम इसको निकाल लेंगे एक दूसरे बर्तन में। और सब्जी है जो एकदम अच्छे से बनकर तैयार है। तो आप इस तरीके से कटहल की सब्जी बना रहे हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है अगर आप इस तरीके से कटहल की सब्जी बना रहे हैं तो। तो आप कटहल तो अनेक तरीके से बनाते होंगे, इस तरीके से भी एक बार ज़रूर से बनाएं। तो यहाँ पर देखिए मैं देख लेती हूँ, इसको चेक कर लेते हैं अच्छे से बना है या नहीं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया है कटहल हमारा। तो सब्जी अच्छे से बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम है जो बंद कर दिया है मैंने और आप इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में।
तो मैंने निकाल लिया है इसको एक बर्तन में और इसके ऊपर डाल देंगे हरा धनिया पत्ती। तो मैंने एक मिर्च काटी है इस तरीके से और थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती डाल देंगे ऊपर से। सब्जी हमारी एकदम से बनकर तैयार है। तो आपने अब तक वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक करें और कमेंट करें आपको वीडियो कैसा लगा, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आप इस तरीके से ज़रूर से बनाकर खाएं। धन्यवाद।